स्वागत है आप सभी का Bharat Samachar में। मैं हूं आपके साथ त्रिशला यादव। बेसिक शिक्षा के स्कूलों का मतलब काम चलाऊ, जर्जर इमारतों वाले घटिया स्कूल। UP में सरकारी पाठशालाओं के बारे में चंद वर्षों पहले तक ऐसा ही सोचा जाता था, मगर अब तस्वीर बदल रही है। मेरठ में बेसिक शिक्षा विभाग ने पचास से ज्यादा स्कूलों में आप नासा के साइंस लैब जैसा एक्सपीरियंस ले सकते हैं। हमारी रिपोर्ट देखिए जरा।
गणित, विज्ञान और सूचना प्रौद्योगिकी क्या होती है और अंतरिक्ष में उसका इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है, इस तरह की पढ़ाई लिखाई बड़े शहरों के हाई प्रोफाइल स्कूलों की कहानियां रही हैं, मगर अब ऐसी शिक्षा मुमकिन हो रही है मेरठ के सरकारी प्राइमरी पाठशालाओं में। सरकारी स्कूल की क्लासेस में नासा के लैब जैसा एक्सपीरियंस लेने के लिए आपको पचास से ज्यादा स्कूलों में बन चुकी आधारशिला लैब्स देखने होंगे। इन लैब्स में लर्निंग बाय डूइंग के जरिए बच्चों को coding, artificial intelligence, robotics, drone technique, Newton के नियम, बुलेट ट्रेन की संकल्पना और अंतरिक्ष में टेलीस्कोप से ब्रह्मांड की सैर करने का मौका मिल रहा है।
मेरा नाम चिराग है, मैं कक्षा आठ में पढ़ता हूँ। आज हम आधारशिला लैब में आए हैं। मैं कोडिंग पर काम करता हूँ और उसमें पाइथन लैंग्वेज पर काम करता हूँ। और जब हम बुक में कर देखते हैं, देख के समझते हैं और आधारशिला लैब में हम प्रैक्टिकली करके सीखते हैं।
जब हम आधारशिला लैब में आए थे तो हम अपनी बुक्स के बारे में, जैसे हम अपने बुक्स में पढ़ते थे कि प्रकाश के बारे में, मेरा मेरा सब्जेक्ट है प्रकाश। जब हम प्राइवेट स्कूलों के बच्चों को बताते हैं कि हमारे स्कूल में आधारशिला लैब है, हम अपने स्कूल में आधारशिला लैब में बहुत से प्रोजेक्ट समझते हैं, तो प्राइवेट स्कूलों के बच्चे यह कहते हैं कि हमारे स्कूल में भी आधारशिला लैब होनी चाहिए।
जब हम आधारशिला लैब में आए तो हमने पाइथन में कोडिंग सीखी है और अपने साइंस से रिलेटेड जो हमारे प्रोजेक्ट है जैसे प्रकाश संश्लेषण का, माइक्रोस्कोप, और हमने ज्योग्राफी में सौरमंडल के बारे में भी सीखा और हमने विद्युत ऊर्जा, सोलर ऊर्जा के बारे में भी, सैटेलाइट के बारे आदि के बारे में सीखा।
मेरठ के आधारशिला लैब्स में केवल गणित विज्ञान ही नहीं, chemistry, physics, human body, गणित में अबैकस और टेक्निक में सेंसर जैसे प्रोजेक्ट पर सरकारी स्कूलों के छात्र काम कर रहे हैं। ऐसी शिक्षा के जरिए इन छात्रों को करियर को लेकर जागरूक बनाना तो है ही, एक ललक पैदा करना भी है, जिससे बच्चे राष्ट्र निर्माण में अपनी जिम्मेदारी याद रखें।
ये जो आधारशिला लैब बनी है, ये इसने ना हमारे गांव में एक बड़ी, बहुत बड़ी क्रांति ला दी है। हमारे गांव में ही नहीं, पूरे UTTAR PRADESH में ये क्रांति लेके आ रही है। और प्राइवेट स्कूल के बच्चे, उनको भी उन इनके कंसेप्ट नहीं पता होता है कि ए आई क्या होता है, रोबोट क्या होता है और बुलेट ट्रेन किस कंसेप्ट पे काम करती है। और जो थ्री डी प्रिंटिंग है, मतलब काफ़ी जो वर्चुअल रियलिटी, साइबर सिक्योरिटी, इसके बारे में जितना हमारे बच्चों को पता है, इतना प्राइवेट के स्कूल के बच्चों को भी नहीं पता होता है।
नॉर्मली क्या होता है ना कि साइंस जैसे सब्जेक्ट हैं, जब हम बुक से सिर्फ रीड करके बच्चे पढ़ते हैं ना तो कंसेप्ट उतने क्लियर नहीं हो पाते और ये होता है कि चीज़ें भूल जाते हैं। बट जब लैब में आकर बच्चे चीज़ों को प्रैक्टिकली करके देखते हैं तो वो लॉन्ग टाइम तक उनको रिटेन रख पाते हैं और उनको इंटरेस्ट भी ज़्यादा आता है। जैसे बच्चे मुझसे ही काफ़ी बार आके पूछेंगे, मैम आज लैब में जाना है, लैब कब खुलेगी। एक कोडिंग चीज़ थी कि साइंस तो ठीक है स्कूल्स में है, बट कोडिंग बच्चों के लिए बहुत नया है क्योंकि इन बच्चों का उससे रिलेटेड नहीं थे। यहाँ पर आके बच्चों ने कोडिंग सीखी और पाइथन में बहुत से बच्चे हैं जो अब छोटे छोटे प्रोग्राम्स बना लेते हैं।
इन लैब्स के ऑपरेशंस के लिए देश के बड़े संस्थानों में सरकारी शिक्षकों को प्रशिक्षित कराया गया है। अब मास्टर ट्रेनर्स के जरिए काबिल शिक्षकों की जमात भी तैयार की जा रही है।
हमने छोटा सा यहाँ प्रोजेक्ट शुरू किया है जिसमें स्कूल में एक हमने क्लासरूम में उसको एक नॉलेज सेंटर के रूप में, एक एक्टिविटी रूम के तौर पर उसको डेवलप किया है, जिसमें हम लोगों ने जो बच्चे अपनी एन सी ई आर टी, अपनी जो क्लास की किताबें पढ़ते हैं विज्ञान की और बाकी चीज़ों की, तो उनके रियल मॉडल्स, प्रैक्टिकल मॉडल्स हम लोगों ने वहाँ लगाए हैं ताकि वो जो जो भी पढ़ रहे हैं उसको वहाँ पे जा कर के वो सीखें। साथ ही जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है हमारी दो हज़ार बीस की, उसमें भी ये निर्देश हैं कि बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिकल कराए जाएँ और थियरी के बाद प्रैक्टिकल से उनको बेटर समझ में आता है। तो इसी उद्देश्य के तहत हम लोगों ने ये एक छोटे-छोटे एक्टिविटी रूम बनाए, इसका नाम हमने आधारशिला दिया।
आधारशिला लैब्स का मकसद राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस को धरातल पर उतारना है। इसके साथ ही इसरो और डी आर डी ओ जैसे संस्थानों के वैज्ञानिकों को इन काबिल बच्चों से रूबरू कराना भी है। सी डी ओ शशांक चौधरी ने जिले के साढ़े तीन सौ स्कूलों में ग्राम सभा की मदद से लाइब्रेरी की स्थापना करवाई, जिसका मकसद छात्रों को देश की प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए तैयार कराना है। मेरठ से Bharat Samachar के लिए नरेंद्र प्रताप की रिपोर्ट।
और